नमस्कार, अब हम लोग बात करेंगे Retina के बारे में। Retina ये एक नया लेक्चर है, नया टॉपिक है, जिसमें आईज के सबसे भीतरी लेयर के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर Retina में आ, सबसे पहले हम इन्वेस्टिगेशन की बात करेंगे, इन्वेस्टिगेशंस को समझने की कोशिश करेंगे। इसमें मैकुलर एरिया, ये जो ऑप्टिक डिस्क का एरिया है, मैकुला का एरिया है या फिर पेरिफेरल रीजन है, ये तीनों बड़े ही खास हैं। तो पेरिफेरी को हम ध्यान में रखेंगे, मैकुला का हिस्सा देखेंगे और जहां से ऑप्टिक नर्व्स बाहर निकलते हैं या फिर ब्लड वेसल्स की सप्लाई आ रही होती है, वो ऑप्टिक डिस्क के एरियाज को भी हम फोकस करेंगे, ध्यान में रखने की बात करेंगे। Retina ट्रांसपेरेंट होता है, लेकिन कोरॉइड के लेयर की वजह से ये कलर्ड नजर आता है। तो कोरॉइड का कलर ये पा लेता है, जिसके कारण Retina कलर्ड दिखता है। तो इसके व्यूज को हम फंडस कहते हैं। तो fundus is the view of posterior segment of eyeball. तो कई बार हम सुनते हैं ना, फंडस दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो fundus is the view of posterior segment of eyeball. इस तरीके से हमें समझना है। अब Retina के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि Retina वैसे तो होता है कलर कलरलेस, लेकिन फंडस का जब हम एग्जामिनेशन करते हैं तो वो रेड ऑरेंज कलर का दिखता है, यानी पोस्टीरियर सेगमेंट जो हमें रेड ऑरेंज कलर के दिखते हैं वो कोरॉइड्स के वैस्कुलर अपीयरेंस के कारण रेडिश ऑरेंजिश नजर आते हैं। सवाल मैंने ये भी आपको बताया कि क्या-क्या हमारा टारगेट है यहां पर देखने का। तो इसमें हम ऑप्टिक डिस्क, मैकुला, दो रीजन बहुत खास तौर पर फोकस करते हैं। इसके अलावा पेरिफेरल जोन भी देखेंगे। तो अक्सर आप देखते होंगे ना इस तरीके के इमेज बनते हैं, इस पर पहले भी चर्चा हो चुकी है तो इसलिए मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। ग्लाउकोमा में बात हो चुका है। ये है ऑप्टिक डिस्क का हिस्सा, ये कप है, न्यूरो रेटिनल रिम है। आप देखेंगे नेजल साइड पर, उस साइड में ऑप्टिक डिस्क होता है। इससे टेम्पोरल साइड में जब आप आगे बढ़ेंगे तो टू डिस्क डायोप्टर के डिस्टेंस पर मैकुला होता है। मैकुला, मैकुला का सेंट्रल रीजन फोविया कहलाता है, फोविया सेंट्रलिस इसे कहते हैं। तो मैकुला, मैकुला क्या है? ये शार्पेस्ट विजन का जोन होता है जहां पर मैक्सिमम कोन्स पाए जाते हैं। डे विजन में लाइट इस पर गिरती है और यहां पर कोन्स बहुत ज्यादा कंसंट्रेटेड होते हैं। इसका फायदा क्या मिलता है? कलर्ड विजन बेहतर तरीके से हो सके। तो मैकुलर रीजन के बारे में आप देख सकते हैं, ये ब्लड वेसल्स हैं जो निकलती हैं, इस तरीके से ब्लड वेसल्स की सप्लाई होती है। मैकुलर रीजन पर डायरेक्ट कोई ब्लड नहीं जा रहा होता, बल्कि ब्रांचेस वहां पर अपनी सप्लाई दे रही होती हैं। और ये मैकुला का एरिया आप देखेंगे, मैकुला का एरिया जिसके सेंटर में फोविया है और मैकुला एवैस्कुलर नजर आता है क्योंकि यहां तक पूरी तरीके से डायरेक्टली कोई ब्लड वेसल्स नहीं आती है। तो यहां पर देखें मैकुला फोविया और मैकुला ऑप्टिक डिस्क के बीच की डिस्टेंस जो है टू डिस्क डायोप्टर होती है, थ्री एम एम के आसपास होती है। फोविया, फोविया का डायमीटर 1.85 mm होता है। वहीं मैकुला का डायमीटर 5.5 mm होता है और सेंट्रल रीजन में एक फोवियोला होता है। फोविया सेंट्रलिस के सेंटर में फोवियोला होता है, जो कि बहुत ही छोटा सा जोन 0.35 mm का होता है। तो अगर बहुत स्पेसिफाई होकर के कहें तो अम्बो फोवियोला ये 0.35 mm डायमीटर इनका होता है। अब बात करते हैं माइक्रोस्कोपिक एनाटॉमी की। हमारे Retina के 10 लेयर्स कौन-कौन से होते हैं उसकी। रेटिनल जो लेयर्स हैं उनमें कुछ इस तरीके से अरेंजमेंट होता है। यहां पर लाइट गिरती है, लाइट यहां पर गिरेगा, सेंसेशन पैदा होगा और वो सेंसेशन नर्व्स के थ्रू ऑप्टिक पाथवे के द्वारा आगे बढ़ेगा। इसमें आप देखें तो ये है पिगमेंट एपिथेलियम की लेयर। क्या है? रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियम की लेयर है। थोड़ा सा इसको जूम करेंगे तो बेहतर तरीके से देख पाएंगे। यहां पर देखिए, ये है रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियम, जिसे आरपीई के नाम से दिखाया गया है, रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियम की लेयर। इसके बाद, इसके बाद एक छोटा सा सब रेटिनल स्पेस होता है जिस पर अभी हम चर्चा करेंगे। सब रेटिनल स्पेस के बाद यहीं पर फोटोरिसेप्टर्स होते हैं। फोटोरिसेप्टर्स जो कि रॉड्स एंड कोन्स के रूप में होते हैं, रॉड्स एंड कोन्स के रूप में होते हैं और इनका स्ट्रक्चर थोड़ा सा टिपिकल सा होता है। यहां पर देखिए, ये न्यूक्लियस यहां पर है, न्यूक्लियस यहां पर है, तो इसीलिए नाम में थोड़ा थोड़ा अंतर आता है। यहां पर एक जैसा लेयर दिख रहा है तो इसीलिए इसे आउटर न्यूक्लियर लेयर कहते हैं। फिर यहां पर एक जाल बन रहा है, इसको आउटर प्लेक्सीफॉर्म लेयर कहते हैं, जाल बनने की वजह से। इसके बाद आपको क्या दिख रहा है? आपको दिख रहा है बाइपोलर सेल्स दिख रहे हैं, बाइपोलर सेल्स दिख रहे हैं, बाइपोलर सेल्स दिख रहे हैं। और ये बाइपोलर सेल्स आगे जाकर के एक बार और जाल बनाते हैं, जो कि यहाँ पर बहुत क्लियरली दिखाया नहीं गया है। जैसे यहाँ पर एक प्लेक्सस बना, ऐसे इधर भी प्लेक्सस बनता है। किसके साथ? ये बनता है गैंग्लियन सेल के साथ, गैंग्लियन सेल्स के साथ। तो ये आउटर प्लेक्सीफॉर्म, ये इनर प्लेक्सीफॉर्म, इस तरीके से इनर प्लेक्सीफॉर्म लेयर्स होते हैं। और ये फिर गैंग्लियोनिक सेल लेयर होती है। फिर ये नर्व फाइबर्स बन गए। ये क्या बन गए? नर्व फाइबर्स। ये नर्व फाइबर्स यहां से बाहर निकलते हैं। तो इस तरीके से हमारे पास लेयर्स, लेयर्स मिलती हैं, नर्व फाइबर्स लेयर, फिर इंटरनल एक लिमिटिंग लेयर, इसको भी काउंट किया जाता है, इंटरनल लिमिटिंग लेयर्स भी होती हैं। तो अरेंजमेंट इसका बेहद जरूरी है क्योंकि अलग-अलग रेटिनल प्रॉब्लम्स में अलग-अलग लेयर्स पे प्रॉब्लम होती है। कहीं गैंग्लियोनिक सेल्स वाली लेयर, कहीं रॉड एंड कोन्स वाली, कहीं बाइपोलर सेल्स वाली, कहीं पर रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियम प्रभावित होती है। इसके कारण यहाँ पर समस्या होता है। ब्लड वेसल्स की सप्लाई को भी यहीं पर आप देखें तो ध्यान रखेंगे कि आईबॉल का ये बाहरी हिस्सा माना गया है, आईबॉल का बाहरी हिस्सा माना गया है, इसीलिए इधर आउटर आउटर टर्म्स हम बोल रहे हैं। ये आईबॉल के भीतर है तो इसीलिए इसे इनर इनर कहते हैं, इनर। तो इसलिए inner six layer, inner six layer के लिए, भीतरी सिक्स लेयर के लिए retinal artery, cortical retinal artery अपनी सप्लाई दे रही है। देखिए यहां से ये निकल करके आता है रेटिनल आर्टरी, वो इन्हें न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है भीतरी सिक्स लेयर्स के लिए। ये आउटर, आउटर फोर लेयर्स के लिए यहाँ की ब्लड सप्लाई होती है, यहाँ से ब्लड वेसल्स की सप्लाई होती है जो कोरोइड से आ रही होती है, शॉर्ट पोस्टीरियर सिलियरी आर्टरी से यहाँ पर सप्लाई मिल रही होती है, शॉर्ट पोस्टीरियर सिलियरी आर्टरी से सप्लाई मिल रही होती है जो कि ऑप्थेल्मिक आर्टरी की ये दोनों ही डिवीजन होते हैं। तो यहाँ से आप देख रहे हैं रेटिनल आर्टरी और इधर से शॉर्ट सिलियरी आर्टरी, दोनों ही अपनी ब्लड सप्लाई देते हैं। आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे इसके बारे में। Retina के माइक्रोस्कोपिक व्यूज को एक बार और यहाँ पर देखने का मौका मिलेगा। फिर सारे लेयर्स हम देख लेंगे, स्क्लेरा है, कोरोइड है, फिर Retina की लेयर है, इसमें पिगमेंट एपिथेलियम, फिर रॉड्स एंड कोन्स को आप देख पा रहे हैं, रॉड्स एंड कोन्स, उनके न्यूक्लियस यहाँ पर दिख रहे हैं, उनके न्यूक्लियस आपको देखने को मिल रहे हैं। यहीं पर कुछ इनके प्रोसेस हैं जो प्लेक्सस बना रहे हैं, यहीं पर हॉरिजॉन्टल सेल्स दिख रहे हैं और ये बाइपोलर सेल्स के साथ प्लेक्सस बनाया गया है ना, तो इसीलिए इसे आउटर प्लेक्सीफॉर्म लेयर कहा जाता है। ये रॉड्स एंड कोन्स का हिस्सा है जो कि यहाँ रॉड्स एंड कोन्स हैं और इनके न्यूक्लियस यहाँ पर दिखाए गए हैं। ये देखिए, ये है न्यूक्लियस इनका, रॉड्स एंड कोन्स का ये न्यूक्लियस है। तो इसलिए यहीं पर तीन नाम हमें देखने को मिल जाते हैं। एक तो यहाँ पर हम, अ, जो हम बात कर रहे हैं ना, तो इसमें देखिए आउटर न्यूक्लियर लेयर हम कहते हैं। क्या कहते हैं? Outer nuclear layer. कई सारी चीजें यहीं से समझ में आ जाती हैं। पिगमेंट एपिथेलियम के बाद यहीं पर देखिए फोटो रिसेप्टर्स इसे कह देते हैं। पिगमेंट एपिथेलियम के बाद फोटो रिसेप्टर्स कह देते हैं और यहीं पर आउटर न्यूक्लियर लेयर है, यहीं पर एक्सटर्नल लिमिटिंग लेयर है। ये एक्सटर्नल लिमिटिंग लेयर बन जाएगा आउटर, अ, आउटर न्यूक्लियर लेयर आपको दिख गया और यहीं पर प्लेक्सीफॉर्म्स बन गए, तो ये आउटर प्लेक्सीफॉर्म लेयर हो गया जहां पर हॉरिजॉन्टल सेल्स भी पाई जा रही हैं। आउटर प्लेक्सीफॉर्म के बाद अब देखिए बाइपोलर सेल्स हैं, बाइपोलर सेल्स हैं और इनके न्यूक्लियस दिख रहे हैं। तो ये देखिए आउटर न्यूक्लियर लेयर है, तो ये इनर न्यूक्लियर लेयर है, ठीक है, इनर न्यूक्लियर लेयर है। आउटर और आउटर न्यूक्लियर लेयर और इनर न्यूक्लियर लेयर के बीच में क्या है? प्लेक्सीफॉर्म जाल बना हुआ है। ऐसे ही ये इनर न्यूक्लियर, इनर न्यूक्लियर और उसके बाद देखिए इसका जाल बन गया। तो इनर न्यूक्लियर यानी ये जो न्यूक्लियस ना बाइपोलर का, इधर भी प्लेक्सस बना रहा है और इधर भी प्लेक्सस बना रहा है। यहाँ पर हॉरिजॉन्टल सेल्स थी, यहाँ पर जो प्लेक्सस बन रहा है उसके उसमें अमाक्राइन सेल्स मिल रही हैं, यहीं पर गैंग्लियोनिक सेल्स है। तो देखिए प्लेक्सस बन गया, ठीक है। तो कैसे याद रखेंगे, कैसे याद रखेंगे? तो इसको याद करने का तरीका है कि इनर न्यूक्लियर लेयर, इसको आप इनर न्यूक्लियर लेयर के रूप में याद रखें। Inner nuclear layer, inner nuclear layer से इधर भी प्लेक्सीफॉर्म होगा जो आउटर प्लेक्सीफॉर्म होगा, और इधर की ओर भी प्लेक्सीफॉर्म होगा जो इनर प्लेक्सीफॉर्म होगा। तो इधर आउटर प्लेक्सीफॉर्म, इधर इनर प्लेक्सीफॉर्म और यह है इनर न्यूक्लियर लेयर। फिर आपको पता है कि इसके बाद गैंग्लियोनिक सेल्स होंगे, गैंग्लियोनिक सेल्स आपको दिख रहे हैं। फिर ये है नर्व फाइबर के लेयर और यहीं पर एक छोटी सी बाउंड्री जैसी दिखती है, इंटरनल लिमिटिंग मेम्ब्रेन की लेयर। तो आप देखेंगे लाइट का जो सेंसेशन गिरता है ना, लाइट का सेंसेशन डायरेक्ट यहाँ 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 सबको क्रॉस करते हुए पिगमेंट एपिथेलियम पर गिरता है और सेंसेशन रॉड्स एंड कोन्स में पैदा होता है। ये जो सेंसेशन पैदा हो, गिरा ऊपर से इतने सारे लेयर्स को क्रॉस करते हुए पिगमेंट एपिथेलियम पर, और यहाँ से ये जनरेट हुआ एक्शन पोटेंशियल जो रॉड्स एंड कोन्स ने इसको देख करके जनरेट किया, वो अब यहाँ से नर्व्स के इन लेयर्स के द्वारा गुजरता हुआ ऑप्टिक नर्व्स में पास कर जाता है और इसको ऑप्टिक डिस्क के रास्ते से बाहर निकलने का रास्ता मिल जाता है। यहाँ पर ध्यान दें तो बेसिकली नाम तो बहुत सारे टेन लेयर्स का हमें पता होना चाहिए, लेकिन बेसिक जो हमें पैटर्न वाइज हम कहें, फिजियोलॉजिकल इंपॉर्टेंस वाइज अगर कहें तो रिसेप्टर्स के रूप में रॉड्स एंड कोन्स होते हैं। रिसेप्टर्स के रूप में रॉड्स एंड कोन्स होते हैं, रॉड्स एंड कोन्स रिसेप्टर्स के रूप में होते हैं, इसका इंपॉर्टेंस है। और first order neurons bipolar cells होते हैं, बाइपोलर सेल्स होते हैं। इसके पहले भी प्लेक्सस, इसके बाद में भी प्लेक्सस, ये बात मैंने आपको बताया था। तो bipolar neurons first order neurons है, याद रखना है। गैंग्लियोनिक सेल्स या गैंग्लियोनिक जो सेल्स की लेयर है ये सेकंड ऑर्डर न्यूरॉन्स हैं। और यहाँ से जो निकलने वाला ऑप्टिक नर्व है, ये जो ऑप्टिक नर्व्स हैं, ये ऑप्टिक नर्व्स एक्चुअल में ये भी सेकंड ऑर्डर न्यूरॉन्स ही हैं, क्योंकि गैंग्लियन सेल्स तो इनका आप समझ सकते हैं ना सेल बॉडी है, जो इनके एक्सॉन्स हैं वो ऑप्टिक नर्व्स के रूप में दिख रहे हैं। तो गैंग्लियन सेल लेयर अगर कोई पूछे तो ये भी सेकंड ऑर्डर है, ये फर्स्ट ऑर्डर है ना बाइपोलर, ये सेकंड ऑर्डर न्यूरॉन्स हैं और इन्हीं के एक्सॉन्स, इन्हीं के एक्सॉन्स यहां से देखिए निकल करके बाहर की ओर जा रहा है, ऑप्टिक नर्व बना रहा है। तो optic nerve second order neuron है। फिर आप सोचेंगे थर्ड ऑर्डर न्यूरॉन कहां बना? थर्ड ऑर्डर न्यूरॉन बनता है ऑप्टिक रेडिएशन से। तो चलिए Retina के माइक्रोस्कोपिक एनाटॉमी को एक बार रिकॉल कर लेते हैं। सारे लेयर्स पता होना चाहिए, आइडियली हमें जानकारी भी होना चाहिए, क्योंकि इन सभी पर क्वेश्चंस बनते हैं। तो इनसाइड से आउटसाइड की ओर चलें, इनसाइड से आउटसाइड मतलब स्क्लेरा की ओर। तो आपको पता है ना क्या था, इन इंटरनल लिमिटिंग लेयर, जो कि अगर हम, मैंने आपको बताया था बाहर से अंदर की ओर जाते हुए, अब हम उल्टा चल रहे थे कि रिकॉल ज्यादा अच्छे से हो सके। तो इंटरनल लिमिटिंग मेम्ब्रेन, फिर नर्व फाइबर्स थे, फिर गैंग्लियोनिक सेल लेयर था, याद है गैंग्लियोनिक सेल लेयर था, फिर इनर प्लेक्सीफॉर्म लेयर था, इनर प्लेक्सीफॉर्म के बाद इनर न्यूक्लियर लेयर था, फिर आउटर प्लेक्सीफॉर्म था, फिर आउटर न्यूक्लियर लेयर था, आउटर न्यूक्लियर लेयर था, उसके बाद एक्सटर्नल लिमिटिंग मेम्ब्रेन था, एक्सटर्नल लिमिटिंग मेम्ब्रेन के बाद फोटो रिसेप्टर्स थे, photo receptors rods and cones, फिर पिगमेंट एपिथेलियम था। इस तरीके से भीतर से बाहर की ओर टेन लेयर्स हमें देखने को मिले थे। मैंने यह भी बताया कि इसके नाम को कैसे याद किया जा सकता है। इसके लिए अगर एक कोड बनाए, चूंकि याद हर हाल में रखना है क्योंकि किसमें कौन सी लेयर डैमेज होती है उस पर बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो एक बेसिक जानकारी हमारे पास होना चाहिए, इसीलिए एक कोड बनाएंगे I N G I N G I two O two I two O two E P two. तो हम कोड बनाएंगे I N G I N G I two O two E P two हमारा कोड होगा। और इस कोड की मदद से आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं I N G I O P का होल ट्वाइस। नाम जैसे भी रहे, जो लेयर्स के पहले नाम है उसी के आधार पर इसे रिकॉल करने की कोशिश करेंगे। तो चलते हैं फोटो रिसेप्टर्स के बारे में बात कर लेते हैं। मैंने बताया था photo receptors rods and cones हैं, ये रिसेप्टर्स हैं जो लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी, इलेक्ट्रोकेमिकल एनर्जीज या इलेक्ट्रोकेमिकल सिग्नल्स में बदल देंगे। इलेक्ट्रोकेमिकल सिग्नल्स में बदलने के बाद बाइपोलर सेल्स जो फर्स्ट ऑर्डर न्यूरॉन्स हैं वो इस सिग्नल को लेकर के आगे ट्रेवल करेंगे। ये इनर न्यूक्लियर लेयर में प्रेजेंट होते हैं। तो bipolar cells first order neurons हैं, ये इनर न्यूक्लियर लेयर में पाए जाते हैं। इसके बाद गैंग्लियन सेल लेयर होता है। Ganglion cell layer second order neurons होते हैं। Ganglion cell layers second order neurons होते हैं और नर्व फाइबर लेयर्स भी इसी का एक्सॉन होता है, इसीलिए ऑप्टिक नर्व भी सेकंड ऑर्डर न्यूरॉन्स माना जाता है। ये सारी चीजें डिस्कस हो चुकी हैं। ऑप्टिक रेडिएशन से थर्ड ऑर्डर न्यूरॉन्स बनना शुरू हो जाते हैं। तो ऑप्टिक रेडिएशन से थर्ड ऑर्डर न्यूरॉन्स बनते हैं। नर्व फाइबर लेयर को कभी भी आप थर्ड ऑर्डर न्यूरॉन्स नहीं करेंगे। ऑप्टिक रेडिएशंस याद है, न्यूरो वाला जो पार्ट था, न्यूरो ऑप्थेल्मोलॉजी, उसमें हम लोगों ने ऑप्टिक रेडिएशंस के बारे में पढ़ा, वो थर्ड ऑर्डर न्यूरॉन्स होते हैं। अब थोड़ी सी बात इस बात को भी कर लें कि सब रेटिनल स्पेस कहां पर होता है। सब रेटिनल स्पेस तो एक्चुअल में जो इनर नाइन लेयर्स हैं ये एक साथ मिलते हैं। ये एक साथ जो नाइन लेयर्स हैं, पिगमेंट एपिथेलियम को छोड़ दिया जाए तो जितने भी लेयर्स हैं वो एक साथ काउंट किए जाते हैं, एक साथ कंसीडर किए जाते हैं, जबकि पिगमेंट एपिथेलियम, पिगमेंट एपिथेलियम अलग से दिखता भी है माइक्रोस्कोपिक व्यू पर, क्योंकि यहां पर सब रेटिनल स्पेस पाया जाता है। सब रेटिनल स्पेस का इंपॉर्टेंस है, इसीलिए हम यहां पर सब रेटिनल स्पेस के बारे में आपको एक बेसिक जानकारी दे रहे हैं। पिगमेंट एपिथेलियम आप देख सकते हैं, pigment epithelium, pigment epithelium actual में ब्लड रेटिनल बैरियर बनाने का प्रयास करता है। ये जो पिगमेंट एपिथेलियम है ना, ये ब्लड रेटिनल बैरियर बनाने का प्रयास करता है। कुछ इस तरीके से ब्लड की सप्लाई कोरॉइड के लेयर की होती है, तो कौन सी चीजें कैसे जाना चाहिए उसको गवर्न करने के लिए pigment epithelium blood retinal barrier बनाता है। Retina की ब्लड सप्लाई के बारे में थोड़ी सी एक बार फिर से बात कर लेते हैं। इस इमेज में भी देख सकते हैं कि जो इनर लेयर्स हैं उनको सेंट्रल रेटिनल आर्टरी की सप्लाई मिलती है, जबकि इधर की ओर जो आउटर फोर लेयर्स हैं वो शॉर्ट पोस्टीरियर सिलियरी आर्टरीज के द्वारा ब्लड सप्लाई पाते हैं। इस बात को यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से देखा जा सकता है। ये है सेंट्रल रेटिनल आर्टरी, जो कि रेटिनल आर्टरी की ब्रांच है। ये सेंट्रल रेटिनल आर्टरी देखिए डिस्क के एरिया से निकल करके इधर की ओर आई और ये इनर लेयर्स को अपनी इनर सिक्स लेयर्स को अपनी ब्लड सप्लाई देती है, जबकि इधर की ओर आप देख पा रहे हैं पोस्टीरियर सिलियरी आर्टरी। हालांकि दोनों ही ऑप्थेल्मिक आर्टरी की ब्रांचेस हैं, लेकिन ये पोस्टीरियर सिलियरी आर्टरी आप देखें कोरॉइड की लेयर को, कोरॉइड की लेयर को ब्लड सप्लाई दे रहा है, कोरॉइड की लेयर को ब्लड सप्लाई दे रहा है। इसके अलावा ये Retina के आउटर फोर लेयर्स को भी यहीं से ब्लड सप्लाई मिल जाता है। तो शॉर्ट पोस्टीरियर सिलियरी आर्टरी, आप देखिए पोस्टीरियर सिलियरी आर्टरी ये कोरॉइड के लेयर में अपनी ब्लड सप्लाई देता है और इसी से, इसी से Retina के आउटर फोर लेयर्स को भी सप्लाई मिल जाती है। तो शॉर्ट पोस्टीरियर सिलियरी आर्टरी आप देख पा रहे हैं, सेंट्रल रेटिनल आर्टरी देख पा रहे हैं और ये कैसे अपनी सप्लाई दे रहे हैं उसको भी हम लोग जस्टिफाई कर पाए। तो यहां पर देखते हैं इनर सिक्स लेयर के लिए कौन सा था, रिकॉल कीजिए, central retinal artery. Outer four layers के लिए कौन है? आउटर फोर लेयर्स के लिए शॉर्ट पोस्टीरियर सिलियरी आर्टरी। और ये दोनों ही ऑप्थेल्मिक आर्टरी के डिवीजन हैं, दोनों ही ऑप्थेल्मिक आर्टरी की ब्रांचेस हैं और ये दोनों ही ऑप्थेल्मिक, अ, आर्टरी की ब्रांचेस हैं जो इंटरनल कैरोटिड आर्टरी की ब्रांच है।